एक गाव में पारो नामक एक गरीब विध्वा रहती थी। उसका एक उत्र था। वह इतनी गरीब थी कि घर में चार बरतन भी धंके नहीं थी। लड़का अभी छोटा था। पारो ने बड़े प्यार से उसका नाम नसीब सिह रखा था। मगर वह इतना बदनसीब था कि उसके पैदा होने के कुछ समय बाद ही एक बिमारी से उसके पिता की मृत्यु हो गई। पारो घरों में चौका बरतन आदी करके उसे पाल रही थी। उसे पक्का विश्वास था कि नसीब सिह बड़ा होकर उसके सारे संकट दूर कर देगा और उसका बुढ़ापा चैन से गुजरेगा। इसी आस में रात दिन मेहंत करके वह अपने बेटे को पाल रही थी। नसीब सिह था तो छोटा किन्तु समझदार बहुत था। सन्यम और धीरच की उसमें कमी न थी। किसी भी बात को गहराई तक जानने की उसमें प्रबल उत्स दुखता रहती थी। एक दिन उसने अपनी मा से पूछा अपमा हम इतने गरीब क्यों है। यह सब तो इश्वर की मर्जी है बेटे। दुखी स्वर में पारों ने कहा सब नसीब की बात है। मगर नसीब सिह यह उत्तर पाकर संतुष्ट नहीं हुआ। वह बोला इश्वर ही जाने। अगर इश्वर ही जाने तो ठीक है। मैं इश्वर से ही पूछुँगा कि हम इतने गरीब क्यों है। बताओ मा बताओ की इश्वर कहां मिलेगा। पारों तो वैसे ही परिशान रहती थी। अथ उसकी बातों से उकता कर उसने कह दिया वह जंगलों में रहता हैै लेकिन तुम वहाँ न जाना। लेकिन नसीब सिंह ने दिल ही दिल में उसी क्षन इरादा बना लिया कि वह इश्वर को ढूरेगा और पूछेगा कि आखिर हम इतने गरीब क्यों हैं। एक दिन वह जंगल की ओर चल दिया। जंगल घना और भयानक था। चलते चलते नसीब सिंह बुरी तरह ठक गया, मगर भगवान की परचाई भी उसे दिखाई नहीं दी। अत्वह ठकार कर पत्थर की एक शिला पर जा बैठा और सोचने लगा कि भगवान तो यहां कहीं नहीं है। आखिर गरीबी दूर कैसे हो? तभी सन्योग वश्मित्यू लोग का भ्रमण करते करते शिव पारवती उधर ही आनिकले। उन्होंने बच्चे को वहां बैठे देखा तो उन्हें बड़ा अचरज हुआ कि यहां अबोध बालक इस बिहड जंगल में बैठा क्या कर रहा है। भगवान शिव ने बालक से पूछा तुम कौन हो बालक और इस जंगल में बैठे क्या कर रहे हो? मैं इश्वर को ढूंड रहा हूँ। इश्वर को पार्वती चौंकी और पूछा मगर क्यों? इश्वर से तुम्हें क्या काम है? मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि हम इतने गरीब क्यों हैं, दूसरों की तरह हम पर भी भाग्य की कृपा क्यों नहीं है? निर्भीक सिंह ने निर्भीकता से उत्तर दिया. मापार्वती और भगवान शिव उस बच्चे का साहस देखकर बहुत प्रसंद हुए. मापार्वती तो करुना की सागर है. उन्हें उस बच्चे पर बड़ी दया आई और भगवान शिव से मुखातिब होकर बोली प्रभ इस बालक का कुछ कीजिए, हम कुछ नहीं कर सकते पारवती क्योंकि इसके भाग्य में यही सब लिखा है। इसे वैसा ही जीवन जीने दो जैसा भाग्य देव चाहते हैं। उसके दिन सुख से कटेंके, लेकिन त्रिकालदर्शी भोले बाबा जानते थे कि यहां हार उसके पास रहेगा ही नहीं। चलते चलते नसीब सेह के पेट में अचानक दर्द उठा और वह शौच के लिए इधर उधर देखने लगा। उसने भगवान शिव का दिया हार पत्थर की एक शिला पर रख दिया और जाडियों के पीछे चला गया। तभी एक चील कहीं से उड़ती हुई आई और उस हार को उठा कर उड़ गई। अरे मेरा हार। सब कुछ भूल कर लड़का चील के पीछे भागा। मगर कब तक वह चील का पीछा करता। कैसे पकड़ता उसे। एकाध बार पत्थर उठा कर उसने चील को मारने की कोशिश की किन्तु चील अधिक उचाई पर थी। कुछ ही पलों में चील उसकी नजरों से ओजल हो गई तो वह बड़ा दुखी हुआ और रोते-रोते अपने घर की ओर चल दिया। घर पहुँच कर उसने मा को सारी बात बताई, मगर पारों को उसकी बात पर बिलकुल भी विश्वास नहीं हुआ। हाँ, उसकी बात सुनकर थोड़ी सी उदास अवश्य हो गई। लेकिन नसीब सिह मा की उदासीन्ता देखकर हतोट साहित नहीं हुआ। उसने मनहीमन निर्णे लिया कि वह कल फिर वही जाएगा और भगवान शिव पार्वती को अपनी विपदा सुनाएगा। उसका विश्वास था कि भगवान शिव उस धूर्ग चील को अवश्य ही दंड देंगे। भगवान शिव ने पार्वती से कहा देखो उसके पास कलवाला हार नहीं रहा। उसे एक चील ले उड़ी है और दूसरा हार पाने वह उस चील को दंड दिलवाने की इच्छा लिए वह लड़का आज फिर आया है। पार्वती देवी ने फिर भगवान शिव से प्रार्थना की आप चाहे चील को दंड दें या न दें किन्तु इस लड़के की सहायता करके इसकी निर्धनता दूर करें। हम अब कुछ नहीं कर सकते देवी। यदि तुम जिद करती हो तो हम ब्रहमा से कहते हैं वही इस बालक की कुछ सहायता करेंगे। कहकर भगवान शिव ने ब्रहमा जी को बुलाया और सारी बात बताकर आगरह किया कि आप ही इसकी कुछ मदद करें। तब ब्रहमा जी ने लड़के को हीरे की एक अंगूठी दे दी। लड़के ने अंगूठी जेब में रखी और खुशी खुशी अपने घर चल दिया। उसने सोच लिया था कि वह अब एक पल के लिए भी अंगूठी को अपने से अलग नहीं करेगा। चलते चलते अचानक उसे प्यास लगी। वह सरोवर के किनारे पहुचा और जैसे ही वह चुलू भर कर पानी पीने के लिए जुका। वैसे ही उसकी जेब से अंगूठी निकल कर पानी में जागिरी और इससे पहले की वह उठाता एक मचली उसे निगल गई। नसीब सिन फिर रोते-रोते घर आया और मा को सारी बात बताई। बेटा, जब तक भाग्य में नहीं है, तब तक कोई भी चीज नहीं रुकेगी माने उसे दिलासा देते हुए कहा जब भाग्य देवता खुश होंगे तो मिट्टी भी सोना बन जाएगी मगर इस प्रकार किसी के देने से हमारी गरीबी दूर नहीं होगी। उसे समझा कर मा अपने काम में लग गई, मगर नसीब सिंह भी हार मानने वाला नहीं था, उसने मनहीमन सोच लिया था कि वह कल फिर जाएगा, तीसरे दिन वह फिर जा पहुँचा, शिव और पार्वती उसका यह साहस देखकर बहुत खुश हुए। शिव जी ने इस बार ब्रहमा जी के पास जाकर बात की की वह लड़का तो बड़ा साहसी है, इसका कुछ उधार किया जाना चाहिए, तब ब्रहमा जी ने सलाह दी की हमें भगवान श्री हरी के पास जाना चाहिए, वही इसका कोई हल बताएंगे, अत वह श्री हरी के पास पूरी बात सुनकर भगवान विश्णु ने नसीब सिह को कुछ हीरे दिये। अब मा को किसी के घर काम करने की क्या आवश्चक्ता है। अब तो उसकी मा को बहुत गुस्सा आया। वह बोली क्यों मुझे नई नई कहानिया सुना कर पागल बनाता जा रहा है। सारा दिन आवारा की तरह इधर उधर भटकता रहता है और शाम को पिटाई के डर से कोई नई कहानी सुना देता है। मा की डांट सुनकर लड़का रोने लगा। वह तो केवल वही जानता था कि जो कुछ भी उसने बताया था वह सत्य था। दांट खाकर लड़के की हिम्मत और बढ़ गई और अगले दिन वह फिर उसी स्थान पर जा पहुँचा। भगवान भोले शंकर सोचने लगे कि इस पर इतनी मुसीबते पड़ी लेकिन इसने हिम्मत नहीं हारी। इससे वह बहुत प्रसन हुए और भाग्य देवी के पास जाकर बोले यह लड़का बहुत ही सासी, हिम्मती और धीरजवाला है। ऐसा व्यक्ति अभागा नहीं हो सकता। इसे कुछ दे दो। आग्या पाकर भाग्य की देवी ने नसीब सिंह को सोने का एक सिक्का दिया। सिक्का लेकर नसीब सिह खुशी खुशी अपने घर को चल दिया जब उसने घर जाकर वह सिक्का अपनी मा को दिया तो उसकी मा बहुत खुश हुई अब क्योंकि उन पर भाग्य देवी की कृपा हो गई थी अत सारे काम ही अपने आप शुब होने लगे दूसरे दिन ही एक माओ में मचली बेचने आया तो लड़के ने वही सिक्का देकर मचली खरीद ली उसकी मा ने मचली का पेट चीरा तो वह अंगूठी निकली जो ब्रहम देव ने उसे दी थी और जो उसकी जेब से तालाब में गिर गई थी मा ने अंगूठी संभाल कर रख ली और नसीब स इन से बोली जा बेटा, जंगल से थोड़ी लकडिया ले आ, आज घर में इंधन बिलकुल नहीं है। लड़का कुलहाडी लेकर जंगल की ओर चल दिया। वहाँ जाकर जिस पेड़ पर लकडी काटने के लिए चड़ा, वहाँ उसी चील का घोसला था, जो उसका हार उठा कर ले गई थी। लड़के ने देखा कि चील कहीं आसपास नहीं थी। नसीब सिह ने अपना हार उठा लिया और जो भी थोड़ी बहुत लकडिया पेड़ के आसपास पड़ी थी, वही उठा कर घर की ओर चल दिया। माहार पाकर बहुत खुश हुई। अब तो देखते ही देखते उनके दिन बदल गए। घर में किसी चीज का अभाव नहीं र पिर इश्वर की कुछ ऐसी करनी हुई की जो चोर उसके घर से हीरे चुरा कर ले गए थे, उन्हें सपने में महादेव ने चेताबनी दी की जो हीरे उस लड़के के घर से चुरा कर लाए थे, वे तुरंत वापिस कर दो, वरना तुम्हारा सर्वनाश कर दूंगा। चोर उसी दिन हीरे उसके घर पर दे गए और अपनी गलती के लिए माफी भी मांगी। इस प्रकार उस अभागे का भाग्य चमक उठा, अब उसके घर में किसी चीज की कमी न थी और उनकी गरीबी सदा के लिए समाथ हो गई।